चार मेजर प्रॉब्लम्स आती है जो आप चाहते हो अचीव करना और आपको आपका टाइम मैनेज करना है ताकि आप वो चीज़ें अचीव कर सको। पढ़ाई किस तरह से करनी है, किस तरह से असाइनमेंट को कंप्लीट करना है, किस तरह से खुद को Upskill के लिए टाइम निकालना है और किस तरह से इंजॉय करना है, सारी चीज़ें कवर होगी। तो hey friends, welcome to lastmomenttuitions। मेरा नाम सुमेर सिंह राजपुरोहित है और आज के वीडियो का टॉपिक है how to manage your time in college. देखो यार सुमेर भाई, प्रॉब्लम क्या है, सुबह सात बजे College के लिए निकलता हूँ, साढ़े आठ का लेक्चर होता है, डेढ़ घंटा ट्रेन में लग जाता है और साढ़े पाँच तक लेक्चर्स होते हैं यार। उसमें फिर भीड़ भाड़ में आता हूँ, साढ़े सात तक थक जाता हूँ। अब उसके ऊपर असाइनमेंट भी करने पड़ते हैं, खुद को Upskill भी करना चाहता हूँ, प्रोग्रामिंग सीखना चाहता हूँ, कोई स्किल सीखना चाहता हूँ, पर टाइम ही नहीं मिलता। पढ़ाई भी करनी है और थोड़ा थोड़ा इंजॉय भी करना है, पर कुछ हो ही नहीं रहा, टाइम ही नहीं मैनेज हो रहा भाई। यार आप इसका सोल्यूशन बताओ। मैं बोला भाई है बता के जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा कि पढ़ाई किस तरह से करनी है, किस तरह से असाइनमेंट को कंप्लीट करना है, किस तरह से खुद को Upskill के लिए टाइम निकालना है और किस तरह से इंजॉय करना है। सारी चीज़ें कवर होगी एक ही वीडियो में, तो वीडियो को कंप्लीट होने तक देखना। क्लियर है? तो वीडियो की मैंने बेसिक लाइक टारगेट क्या रखी है, वन थाउजेंड लाइक। तो फटफट वीडियो को लाइक करो और चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो भैया time management समझने के पहले सबसे पहले आप अपना दिन एनालाइज करते हैं कि Engineering स्टूडेंट का दिन कैसे होता है। आप सुबह सात बजे उठते हो या फिर पौने सात बजे उठते हो, फटफट नहाए नहीं नहाए तब तब धमाधम उठे, क्योंकि अपनी सात चालीस की ट्रेन है तो सात बजे तो पहुंचना पड़ेगा। ये मैं अजम्पशन दे रहा हूँ, कुछ लोगों की College पास होगी, कुछ लोगों की दूर होगी, लेकिन एक स्टोरी की तरह सुनो समझो, काफ़ी लोग रिलेट कर पाओगे। क्लियर है कि सात बजे कैसे सात दस की ट्रेन पकड़ी, फिर विरार गए, वहां से सात चालीस की ट्रेन पकड़ी भाई, और जाके आठ चालीस का लेक्चर अटेंड किए। क्लियर है? आठ चालीस से आपका लेक्चर चालू हो रहा है, चार चालीस तक आपकी College हुई, College हुई, फिर थोड़ा टाइम पास किए कि अरे इधर हाँ और दोस्तों, क्योंकि साढ़े पाँच की ट्रेन है। क्लियर है? साढ़े पाँच की ट्रेन पकड़ी और बहुत भीड़, भीड़ में ऐसा गए, साढ़े छः बजे से सात बजे आप घर पे आओ, घर पे आए हो, थक गए हो, पूरे दिन मेहनत करके आए हो यार, थक तो नहीं जाएंगे। फिर सोशल मीडिया अपन ने शुरू कर दिया क्या अरे इंस्टाग्राम लाइक और रैंडम अपन रील्स देख रहे, कब दो घंटे निकल गए पता नहीं, सात से नौ साढ़े नौ बज गए, खाना खा लिया। फिर ना, खाना खाने के बाद सोएंगे थोड़ी यार, अभी थोड़ा इंजॉयमेंट भी तो करेंगे ना। अब तक तो सिर्फ सोशल मीडिया देखा था, अपने को अपना भी तो वेब सीरीज़ देखना है भाई, कहीं अपन दुनिया से पीछे ना हो जाए भाई वेब सीरीज़ में। तो अपन डेढ़ से दो बजे तक वेब सीरीज़ देखते हैं और उसके बाद सो जाते हैं और फिर ये साइकिल रिपीट होता है। मैं यहाँ पे किसी को कोई कोसने की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी को कंप्लेंट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ बता रहा हूँ होता है कि नहीं होता। अस्सी से नब्बे परसेंट लोगों का ये, ये मेरा भी यही था भाई जब मैं अपने College में था। पर आपको भी पता है, मेरे को भी पता है कि इसको चेंज करना पड़ेगा, वरना लाइफ में कैसे ग्रो करेंगे। समझ रहे हो क्या? चार मेजर प्रॉब्लम्स आती है जो आप चाहते हो अचीव करना और आपको आपका टाइम मैनेज करना है ताकि आप वो चीज़ें अचीव कर सको। सबसे पहले कि मैं पढ़ाई कैसे करूँ, क्योंकि College में लेक्चर अटेंड करना और पढ़ाई करना दो अलग चीज़ है। दूसरी चीज़ के असाइनमेंट दिए जाते हैं, उनके लिए अलग से टाइम लगता है, तो मैं खुद को Upskill नहीं कर सकता, तो असाइनमेंट कैसे कंप्लीट करूँ। तीसरी चीज़ है वो है कि खुद की स्किल डेवलप करने के लिए टाइम कहाँ से निकालो, और फोर्थ है कि एंजॉय कैसे करना है। एक एक को लेके थे पहले पहले अपन ने ये समझ लिया। एक और मैं आपको बताना चाहता हूँ बात, सबसे पहले एक स्किल है जो आपको अपने time management के लिए डेवलप करनी है, वो है आपको आपका डे प्लान करना पड़ेगा। एग्जाम्पल देता हूँ, आप समझो मैं नाला सोपारा में रहता हूँ, मैंने कैब की, मैं कैब में बैठा, उसको बोला चर्चगेट जाना है, वो बोला चर्चगेट क्या जा रहे हो भाई, उधर बहुत ट्रैफिक होगा, पालघर चलते हैं ना, उधर ट्रैफिक कम होगा। और तो आपने उसको क्या बोला, ठीक है पालघर लेके चला जा। आप ऐसा करते हो क्या? नहीं, पर आप दिन में ऐसे ही करते हो, क्योंकि आप अपना डे प्लान नहीं करते, आप अपना गोल प्लान नहीं करते। तो सुबह सुबह दौड़े, जो भी लाइफ में आ रहा है टास्क, दुनिया आपको टास्क दे रही है, आप करे जा रहे हो। मोबाइल में किसका मैसेज आया वही चीज़ें फॉलो करे जा रहे हो, क्यों? क्योंकि आपने गोल सेट नहीं किए। तो आप अपने दिन को टास्क नहीं दोगे, डायरेक्शन नहीं दोगे, तो आपका दिन आपको डायरेक्शन देगा। मैं पिछले सात साल से एक स्किल फॉलो कर रहा हूँ, एक हैबिट फॉलो कर रहा हूँ, जिसको कहते हैं journaling and plan my day. तो मैं रोज़ अपना दिन प्लान करता हूँ कि आज वीडियो बनाना है, ये करना है, वो करना है। मैं अपने College टाइम से कर रहा हूँ। तो आपको एक हैबिट फॉलो करनी है, वो है प्लान your day. कैसे करना है, क्या करना है, वो बाद में बताऊंगा इसी वीडियो में, समझ रहेगा, लेकिन प्लान your day आपको करना है। अब आ जाते हैं, मैं बोला था एक एक चीज़ों को लेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं Studies के लिए मैं कैसे टाइम निकालूँ। क्लियर है? क्योंकि College में जो स्टडी हो रही है वो पूरी नहीं हो रही है यार, मेरे को अलग से पढ़ना ही पड़ रहा है। क्योंकि मैं ये मैं भी अग्री करता हूँ कि लेक्चर अटेंड करना और पढ़ना वो दोनों अलग चीज़ है। आप आठ घंटे यहाँ पे बैठो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आठ घंटे में आप पढ़ाई हो रही है, आपको अलग से बैठ के पढ़ना पड़ता है। अग्री करते हो? अग्री करते हो? चलो, तो सुमेर भाई क्या करूँ जब मेरे को अलग से पढ़ना ही पड़ रहा है, तो मैं किस तरह से खुद की पढ़ाई मैनेज करूँ? ठीक है, सबसे पहली चीज़, आपको सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस रखना ज़रूरी होता है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं। तो आप हंड्रेड परसेंट या फिर नाइन्टी, नाइन्टी फाइव परसेंट अटेंडेंस क्यों रखते हो? सेवेंटी फाइव रखो ना, जब आपको बोला है कि सेवेंटी फाइव रखना। अब आ जाते हैं क्यों मैं ये कह रहा हूँ। देखो College में क्या होता है ना, College में समझो छः सब्जेक्ट है, छः सब्जेक्ट में से तीन टीचर्स के कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझते हैं, समझ रहे हो? तीन टीचर के कॉन्सेप्ट अच्छे से समझते हैं, बाकी तीन टीचर के नहीं समझते, पर फिर भी आप उन ज़बरदस्ती लेक्चर बैठ रहे ताकि अटेंडेंस मिल जाए। इतना क्लियर है? तो अपने को क्या करना है, ये जो तीन टीचर के समझ रहे हो उसके लेक्चर हमेशा बैठने, क्योंकि यहाँ पे अपने फंडे यही क्लियर हो जाएंगे, उसको वापस घर पे जाके पढ़ने की जरूरत नहीं है। और जो भी बता रहे हैं उसके मस्त नोट्स बनाने, पर जो तीन टीचर के नहीं समझ रहे उसमें से एक या दो लेक्चर वटा देने के। छः में से अगर आप एक घंटे का भी एक लेक्चर मिस कर दो तो कुछ नहीं होने वाला, आपके सेवेंटी फाइव से अटेंडेंस कम नहीं होंगे। आपको कितना रखना है, सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस रखना है, नाइन्टी नहीं रखना है, कुछ नहीं मिलने वाला। नाइन्टी रख दोगे तो एक मार्क ज़्यादा मिलेगा, समझ रहे हो क्या? एक मार्क्स नहीं चाहिए अपने को, सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस रखना है, एक लेक्चर मिस कर देना है। पूरे दिन में एक घंटा मिल गया आपको। इसी के साथ साथ आप जब ट्रेन में जाते हो सुबह सुबह, एक घंटे का आपका ट्रैवल होता है, फ़ोन रहता है, वेब सीरीज देखते हो, आधा घंटा अपनी Studies के लिए निकाल रहा हूँ। क्लियर है? करना क्या है, जो भी सब्जेक्ट आपको पता है कि मेरे को यहाँ पे नहीं समझ रहे, उनको क्या करना है, उनके यूट्यूब पे वीडियोस ढूंढ लेने कि यार कौन को दूसरा कौन अच्छा पढ़ा रहे हैं, उसके कोई Lectures ढूंढ देने, निकाले, उनका ऑफलाइन वीडियो डाउनलोड कर लिए कर लिए। अब ट्रेन में दस दस मिनट के दो या तीन वीडियो देख लिए, आधा घंटा वीडियो देख लिया, आधा घंटा चिल कर लिया। मैं क्यों कह रहा हूँ सुबह सुबह ट्रेन में देखने पता है, क्योंकि सुबह सुबह अपना will power और एनर्जी बहुत रहती है।
आप समझ रहे हो क्या? तो आप ट्रेन में अपनी विल पावर के साथ वो वीडियो देख लोगे तो समझ जाएँगे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इतना क्लियर है। उसके बाद एक घंटा जो आपने स्किप किया है, बंक मारा है, पूरा दिन बंक नहीं मारा, एक घंटा बंक मारा है, लाइब्रेरी में बैठो, कैंटीन में बैठो, बॉयज़ कॉमन रूम में बैठो, कहीं भी बैठो, जो भी समझा उसको प्रैक्टिस कर लो या फिर कुछ और वीडियो से उनको देख लो। अभी आप पूरे दिन में अलग से नहीं पढ़ पा रहे थे, अभी आपको डेढ़ घंटा मैंने निकाल के दे दिया आपकी पढ़ाई के लिए। इतना क्लियर है। पर ऐसा खेलना पड़ेगा। आप सोच रहे हो सारे रूल्स मैं फॉलो करूँ और मैं आगे बढ़ूँ तो नहीं, रूल्स फॉलो करने वाला आगे नहीं बढ़ते भाई जिंदगी में, समझ रहे हो? जो जुगाड़ करता है, जो रूल्स को मोल्ड करता है, वो आगे बढ़ता है। इतना समझा तो यहाँ पे पढ़ाई का आपको कॉन्सेप्ट क्लियर। दिन का डेढ़ घंटा पढ़ रहे हो ना, आराम से Engineering के कॉन्सेप्ट क्लियर कर लोगे, समझ रहे हो क्या? तो दिन का डेढ़ घंटा पढ़ रहे हो और एक ही सब्जेक्ट को चार दिन नहीं पढ़ना है, सब्जेक्ट चेंज करते रहना है, वो भी आगे बताऊंगा। पर Studies का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं सुमेर भाई असाइनमेंट का बताओ, असाइनमेंट यार इतने देते हैं। मैं आपको एक चीज़ जेन्युइनली दिल से कहना चाहता हूँ कि मुझे भी पता है ये असाइनमेंट यूजलेस है, क्योंकि यार खुद से तो अपन नहीं लिख रहे, जो लिख रहा है उसके लिए यूजलेस नहीं है, जो दिल से खुद बना रहा है उसके लिए यूजलेस नहीं है। पर सेवेंटी एटी परसेंट लोग नहीं बनाते, अपन कॉपी कर रहे हैं, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, पर बनाने पड़ेंगे, सबमिट नहीं करेंगे तो डांट पड़ेगी, मार्क्स कटेंगे, मानता हूँ। तो ना एक बार मैं भी, मेरा भी ऐसे ही हो रहा था, एक मेरे को सुपर ट्रिक मिली जो मैं आपके साथ शेयर करना है। एक दिन ना क्या हुआ, मैं रोज़ साढ़े आठ को College पहुंचता था, एट फोर्टी का लेक्चर था। एक दिन ना मैं एक घंटा जल्दी चला गया, ऐसे ही मतलब सुबह जल्दी जाते, मैं गया ना, मेरे को वहाँ पे जादू दिखा। क्या दिखा? जादू, कोई मिल गया वाला नहीं। उधर क्या लोग बैठे हुए थे और लोग क्या कर रहे थे, खुद के असाइनमेंट लिख रहे थे यार। एक घंटा जल्दी आके सब पढ़ाकू लोग हैं, कुछ लोग, कुछ लोग स्मार्ट लोग हैं, वो लोग अपने असाइनमेंट लिख रहे। तो स्मार्ट लोग क्या कर रहे थे, अपने असाइनमेंट College में आके ही खत्म कर देते थे। दिन में मतलब हफ्ते में तीन दिन College आते थे और सारे असाइनमेंट इनके कंप्लीट थे। और हम लोग सोच रहे हैं हमारा असाइनमेंट नहीं है। तो अगर आप College जो सात चालीस की ट्रेन पकड़ते हो, छः चालीस की पकड़ लो सिर्फ तीन दिन, तो आपको असाइनमेंट का कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि एक घंटा ज़्यादा मिलेगा आपको अपने असाइनमेंट करने के लिए। साथ में कुछ स्कॉलर लोग, स्मार्ट लोग दोस्त भी बनेंगे, एक अलग से कम्युनिटी बन जाएगी और वो लोग भी बताएंगे कि भाई ये नहीं किया ये ले ले, ये नहीं किया ये ले ले, अरे मैं तेरी मदद कर देता हूँ, समझ रहे हो? तो College में एक घंटा जल्दी जाना है एटलीस्ट हफ्ते में से तीन दिन, और असाइनमेंट करने हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको मिल जाते हैं और वैसे भी मोबाइल में आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको असाइनमेंट के लिए एक घंटा एक्स्ट्रा मिलेगा और आपके सारे असाइनमेंट कंप्लीट होंगे। और मैं आपको एक बताना चाहता हूँ, सौ में से साठ परसेंट अपने को ऐसे करना, लास्ट के फोर्टी परसेंट जो असाइनमेंट बचे वो तो यार जो सबमिशन डेट उठती है उसके एक रात पहले अपन लिखते हैं, सब लिखते हैं। तो सर डरो मत कि अबे आज का आज, अबे नहीं है, तू भी लास्ट में करेगा तो कोई नहीं, छः महीने बाद दो साल बाद ना आप इतने फाइनल ईयर में तो ऐसे हो जाओगे कि अबे कर लेंगे वैसा वाले। पर अभी आपका डर है ना, तो अभी आप College में एक घंटा जल्दी आके आपका सारे असाइनमेंट कंप्लीट कर सकते हो। और ऐसा मैं खुद करता था।
असाइनमेंट का फंडा क्लियर हो गया। अब थर्ड चीज़ आती है, सुमेर भाई स्किल्स सीखनी है मेरे को, खुद को स्किल्स में अपग्रेड करना है। स्किल्स में क्या क्या अपग्रेड में हो सकता है, या तो आप प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हो पहली चीज़, या फिर आप समझो ग्राफिक डिजाइनिंग सीखना चाहते हो। आप क्या सीखना चाहते हो कि किस तरह से कैनवा पे अच्छी थंबनेल बनाई जाती है, फेसबुक एड्स के बैनर बनाए जाते हैं, या फिर कुछ भी हो सकता है उसमें यू आई डिजाइनिंग अलग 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 अलग, या फिर आप वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हो, या फिर आप डिजिटल मार्केटिंग के बारे में जानना चाहते हो कि एड्स किस तरह से रन की जाती है, क्या होता है डिजिटल मार्केटिंग, वो सब। आप स्किल्स अपग्रेड करना चाहते हो, क्यों? क्योंकि अपने को भी पता है अपने College में उतनी प्लेसमेंट तो आने नहीं वाली, तो खुद से अगर स्किल अपग्रेड किया तो फाइनल ईयर में खुद से नौकरी भी ले सकते हैं, फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं, लाख रुपए महीना भी कमा सकते हैं, लेकिन स्किल्स तो अपग्रेड करनी पड़ेगी। क्लियर है? टोटली अगर करता हूँ पर टाइम नहीं मिल रहा। मैं बताता हूँ कितने बजे College खत्म होती है आपकी? फोर फोर्टी को। College कितने बजे तक तो खुली रहती है? साढ़े छः सात बजे तो College खुली रहती है। घर जाके क्या करूँगा, कुछ नहीं करने वाला, तो एक घंटा College के बाद हफ्ते में तीन दिन बैठ जाना। तेरा College में साइबर रूम है, समझ रहे हो, पीसी रूम है जहाँ पे तुम लोग लाइब्रेरी यूज़ करते हो, लाइब्रेरी नहीं कंप्यूटर यूज़ करते हो, तो वहाँ पे जा। लैब्स है, लैब्स में बैठ, तो एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए बैठेगा वो तेरे को मना नहीं कर रहा। खुद का लैपटॉप लेके जा, कैंटीन में बैठ जा, बॉयज़ कॉमन रूम में बैठ जा, और एक घंटा खुद की स्किल पे काम कर। क्या हो जाएगा? कुछ नहीं तो एक घंटा लेट पहुंचेगा घर पे, लेकिन घर जाके उतनी पढ़ाई नहीं होने वाली तेरी, घर जाके तो एक्स्ट्रा नहीं बैठने वाला है, पर College में है, एनवायरनमेंट है, बैठ जाएगा। रोज़ अगर तू हफ्ते में तीन दिन भी एक घंटा एक्स्ट्रा बैठ रहा है तो तू तीन घंटा हफ्ते में अपनी स्किल पे काम कर रहा है। करना क्या है, College में अगर प्रोग्रामिंग है तो पीसी मिल जाएगी, एडिटिंग सीखनी है तो एटलीस्ट वीडियो तो देख सकता है ना कि एडिट किस तरह से किया जाता है, डिजिटल मार्केटिंग के वीडियो तो देख सकता है, फ्री कोर्स हज़ारों है दुनिया में, वो सब तो देख सकता है। जहाँ प्रैक्टिकल है लैपटॉप लेके आ जा, लैपटॉप लेके करता रहे। और मैं कहता था छोटे से शुरू कर, आठ घंटा एक साथ मत डाल, क्या आधा घंटा करूँगा आज, दूसरे दिन वापस बैठूंगा आधा घंटा करूँगा, फिर धीरे धीरे अपना लेवल बढ़ा। क्लियर है? तो तू इस तरह से College में रह के ही क्या कर सकता है, खुद की स्किल्स पे काम कर सकता है। उसके बाद साढ़े सात बजे घर पहुंचा तू, कितने बजे पहुंचता था तू? सात बजे पहुंचता था, अब आठ बजे पहुंच गया घर पे, आराम से बैठ, खुद का आधा घंटा सोशल मीडिया यूज़ कर। अब एंजॉयमेंट में मैं बता देता हूँ हम क्या करते हैं पता है, दो घंटा तो ये ढूंढने में लग जाता है कि अच्छी वेब सीरीज़ कौन सी है। तो यार ढूंढने में मत जा, देखने में लग। जो भी वेब सीरीज देखना चाहता है उसको ऑफलाइन डाउनलोड करके रख, डिस्ट्रैक्ट मत हो कि रैंडम पे यूट्यूब कुछ भी देख रहा हूँ। क्यों? क्योंकि फोन तेरे को डायरेक्ट कर रहा है ना, तू फोन को तो डायरेक्शन नहीं दे रहा। कोई भी रील्स देख रहा हूँ, बस ऐसे ही पड़ा हुआ हूँ, क्या पता उसका मैसेज आएगा, रैंडम लोगों से बात कर रहा हूँ, तो ये तो तू टाइम वेस्ट कर रहा है भाई। मैं नहीं कह रहा कि वेब सीरीज मत देख, देख, और डेफिनेट हो गया मेरे को क्या देखना है, उसको ऑफलाइन डाउनलोड कर, फोन में साइड में रख, दिल से देखूंगा, डिस्टर्ब मत करना मेरे इंजॉयमेंट के टाइम पे। मैं इस तरह से देखता हूँ भाई, समझ रहे हो? तो दिल से करना है तो एंजॉय अच्छे से करो, क्यों किसी को डिस्ट्रैक्ट करने को खुद को दो। मैं नहीं कर रहा तेरे को डिस्ट्रैक्ट देने मेरे को, मैं बहुत फोकस हूँ मेरे लाइफ में। क्लियर है? और शाम को ही आपको आपका डे प्लान करना है या फिर सुबह जब आप ट्रेन में बैठोगे खुद के दस मिनट निकाल के अपना डे प्लान करना है कि मेरे को आज के तीन टास्क क्या लेने। तो आपका पहले जो रूटीन था और अभी जो रूटीन है मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूँ। क्या किया, सुबह सुबह उठा मैं कितने बजे, मैं समझो साढ़े पाँच बजे उठा, फ्रेश हुआ, छः बजे निकल लिया, ट्रेन में बैठा, छः चालीस की ट्रेन पकड़ी मैंने, ट्रेन में पकड़ बैठे बैठे ही मैंने दस मिनट लिया और मैंने दिन के तीन बेसिक गोल रख दिए, टास्क रख दिए कि आज के दिन ये करना है, ये करना है, ये करना है। क्या है कि जाके ही पहले असाइनमेंट करूंगा एक टास्क, उसके बाद जो लेक्चर्स है, जो मेरे फेवरेट लेक्चर्स है उन पर ध्यान दूंगा बिल्कुल, चाहे मेरी एनर्जी हो या ना हो लेकिन दूंगा। उसके बाद एक लेक्चर बंक करके आधा घंटा मैं अपनी पढ़ाई करूंगा, उसके बाद College के बाद रुकूंगा और अपनी प्रोग्रामिंग पे तीस मिनट काम करूंगा। गोल्स रख दी। उसके बाद घर जाके आप वेब सीरीज देखोगे, जो भी करना कर लो, क्लियर है। College एक घंटा जल्दी पहुंचे, ट्रेन में आधा घंटा पढ़ लिया आधा डे प्लान करने के बाद, मस्त College पहुंचे, असाइनमेंट किया, थोड़ा टाइम पास किया, लेक्चर्स बैठे, जो पसंदीदा लेक्चर्स थे उसमें ध्यान दिया, जो मन नहीं कर रहा था उसमें नहीं दिया, लेकिन एक लेक्चर उसमें से बंक किया और क्या किया, जाके अपनी जो वही सब्जेक्ट की पढ़ाई है वो अलग से यूट्यूब से सीखी, क्लियर है। कैंटीन में बैठ के सीखी, बॉयज़ कॉमन रूम में बैठ के सीखी, या फिर कहीं भी बैठ के सीख लो, लेकिन अपन ने अपना निकाल लिया कि यहाँ पे कोई पकड़ने वाला नहीं है, वहाँ पे जाके अपन ने सीखा। उसके बाद College खत्म हो गई, दोस्तों को बोला बाय बाय, अपन ने क्या किया, आधा घंटा हफ्ते में तीन दिन, रोज नहीं, आधा घंटा बैठ गए खुद की स्किल पे काम कर रहे, फिर कर गए घर गए, थोड़ा चिल किया सोशल मीडिया पे, फिर अपना खाना खाया और अपना डाउनलोडेड एक एपिसोड देखा क्योंकि मेरे को देखना है, और सो गए क्योंकि जल्दी भी तो उठना है ना। रात को डेढ़ बजे तक नहीं सो सकता मैं, ग्यारह बजे मैंने अपनी वेब से एपिसोड शुरू किया, बारह बजे ख़त्म किया, फिर मैं सो गया क्योंकि मेरे को सुबह वापस ज़िंदगी के दौड़ में जाना है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अक्सर लोग किस प्रॉब्लम में फंस जाते हैं। सबसे पहले लोगों को फ़ोन एडिक्शन है, तो लोग सोशल मीडिया में इतने घुसे हुए कि तीन तीन चार चार घंटे चले जाते हैं। तो उस पर मैं एक वीडियो बनाना चाहता हूँ, आप कमेंट कर दो कि फ़ोन एडिक्शन कि किस तरह से मैं सोशल मीडिया से बचा रहूँ, तो उस पर एक मैं वीडियो कर सकता हूँ, कमेंट करो। सेकंड ना, लोग क्या करते हैं पता है, लोग हाई एक्सपेक्टेशन खुद से रख सकते हैं, खुद के दुश्मन बन जाते हैं। समझो आपने खुद पे प्लान किया था कि मैं तीन दिन एक घंटा पढ़ूंगा एक्स्ट्रा, रुकूंगा College के बाद, या फिर सुबह जल्दी उठूंगा, नहीं उठ पाए, दो दिन ही उठ पाए, तो खुद को कोसते कि तेरे से तो कुछ काम का ही नहीं है, तो तू तो लूजर है। तो खुद को बोले यार नहीं बे, तीन में से दो दिन तो किया ना, या फिर एक दिन तो उठाना, कल वापस उठेंगे। क्योंकि तुम खुद का दुश्मन बन के लाइफ में नहीं ग्रो कर सकते, खुद का दोस्त बन के ग्रो कर सकते हो। तो खुद को कभी डीमोटिवेट करते मत रहो, खुद को कोसो मत, खुद को अप्रिशिएट करो हमेशा। मैंने अपनी लाइफ में ये चीज़ की है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, और मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी हर जर्नी में हूँ। मैं यहाँ पे तुमको इमेजिनेशन भी बता सकता था कि भाई ये कर सकते हो वो कर सकते हो, लेकिन ये एक Engineering के लाइफ को लेके मैंने बताया आपको रूटीन, कुछ चीज़ें जो आपको फॉलो करनी है। शुरुआत में जब आप चीज़ें करोगे कुछ काम करेगी कुछ नहीं करेगी, पर आप रोज़ अपना डे प्लान करोगे। क्या करोगे? रोज़ अपना डे प्लान करोगे। जिस तरह से आप रोज़ प्लान करोगे तो आपकी एक रूटीन बन जाएगी कि मैं ये बजे पे इधर जाता हूँ, ये बजे वो करता हूँ, वो बजे वो करता हूँ। क्या बनेगी? रोज़ प्लान करोगे, रोज़ एग्जीक्यूट करोगे तो रूटीन बन जाएगी। फिर आपको अपना वीकली गोल्स लाना है कि मेरे को हफ्ते में ये ये गोल्स करने हैं। और फोर्थ चीज़ है वो है डेडलाइंस रखो।
क्योंकि है ना एलॉन मस्क ने कहा है कि अगर आप तीस दिन दोगे अपना घर साफ करने को तो उसको तीस दिन लगेगा, लेकिन आप एक घंटा दोगे खुद का घर साफ करने को तो उसको एक घंटा लगेगा। तो अगर आपने डेडलाइन सेट नहीं की तो आप अपने टास्क नहीं कंप्लीट कर पाओगे कि यार सी प्रोग्रामिंग का लूप्स तक का कॉन्सेप्ट के वीडियोस में को देखने और इंप्लीमेंट करने में करूँगा, समझ रहे हो। ये थंबनेल जो ये पर्टिकुलर इंसान ऐसी बनाता है, इस लेवल की थंबनेल मुझे बनानी है तो इस पर इतना घंटा काम करेगा, मैं करूँगा तो करूँगा, तो गोल सेट करो, तब आप ये चीज़ कर पाओगे। तो यार ये था मोटा मोटा time management पे पूरी चीज़ें क्लियर है। Studies के बारे में बता दिया कि पढ़ना कैसे है, सारे लेक्चर इंपॉर्टेंट नहीं है, बंक कर सकते हो। पहला इंसान है जो बंक करने बोल रहा है, लेकिन पूरा दिन बंक मत करो, इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मत बंक करो, जो नहीं इंटरेस्टेड है उनको करो। असाइनमेंट जल्दी जाओ College, और कुछ लेक्चर्स ऐसे हैं तो जिसमें टीचर को फर्क भी नहीं पड़ता, तुम्हें जो करना करो, उसमें भी तुम असाइनमेंट कर सकते हो। थर्ड चीज़ है skills पे काम करना चाहते हो तो घर पे जाके नहीं हो रहा काम, College के बाद रुको, और तुम्हारे कुछ और दोस्त भी बन जाएंगे जो भी तुम्हारे साथ रुकेंगे और मज़ा आने लगेगा। और फोर्थ चीज़ है इंजॉय करो, तो तुम डिसाइड करो कि तुम्हारा एंजॉयमेंट क्या है। रैंडमली इंजॉय मत करो कि सिर्फ पढ़े हुए हो किसी का रिप्लाई के लिए, रैंडम रील्स देख रहे हो या फिर रैंडम यूट्यूब देख रहे हो, नहीं, मेरा टाइम इंपॉर्टेंट है ब्रो, समझ रहे हो। जब तुम प्लान करोगे अपना डे तो तुम अपने डे को डायरेक्शन दोगे। तो ये था मेरा यार सुमेर भाई की एडवाइस कि आप किस तरह से आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हो। इसी तरह से आप अपनी Engineering में कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो ना, तो नीचे कमेंट कर दो भाई, समझ रहे हो क्या सुमेर भाई, ये ये मैंने कमेंट नहीं फॉर्म बनाया हुआ है, आप गूगल फॉर्म भर दो, अपनी प्रॉब्लम लो, भाई तुम्हारे लिए उस प्रॉब्लम पे वीडियो बनाएगा। और thank you so much इतना सपोर्ट करने के लिए। ये वीडियो को सबको शेयर कर दो क्योंकि यार आपके लिए बनाया है तो अपने सारे दोस्तों को भी तो करना पड़ेगा ना। And have a nice day, best.